इसकार दोस्तों स्वागत है आपका अपने ही चैनल मोलीस किचिन भिंडी या जिसे हम ओखरा भी कहते हैं इसकी सबजी हर किसी को बहुत पसंद आती है खास कर बच्चे इस सबजी को बहुत ज्यादा पसंद करते हैं आज मैं आपके साथ बनाने जा रही हूं दही वाली भिं सबसे पहले हम कड़ाई में थोड़ा सा बेसन लेंगे और इसे हम हलकी आज पर भूनेंगे जब तक इसे एक अच्छी सी खुच बूना आने लगे ध्यान रही ज्यादा तेज आज पर हमें नहीं भूनना है अधर्वाइज बेसन जल जाएंगे लेने वाले हैं दही आप घर में जमी हुई दही भी ले सकते हैं मैंने ये नेसले वाली दही लिये कोई भी दही ले सकते हैं बट याद रहे हैं दही बहुत ज़्यादा खटी नहीं होनी चाहिए अब इस दही में हम मिला रहे हैं बेसन जिसे हमने भूनके रखा था और साथ ही मिला रहे हैं हम धनिया पाउडर, मिलाएंगे जीरा पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और देगी लाल मिर्च जिसे कलर अच्छा आएगा अब इन सभी तयार मसालों को हम अच्छी तरीके से मिक्स करके एक साइड में रख देंगे हमारा मसाला कुछ इस तरह से दिखेगा अब चलिए हम कडाई में तेल गरम करते हैं यहाँ पे मैंने मस्टर डॉल यूज किया है कोई भी सबजी यह दी है मस्टर डॉल में बनाए तो उसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है तो जिन भींडियों को मैंने कट करके रखा था याद रहे एक टिप आपके साथ शेयर करूंगी जब भी हमें भींडि बनानी हो उसे हमें पहले धो के एक सुखे कपड़े से पोश लेना चाहिए उसके बाद उसे काटना चाहिए यह देखे मैं भींडि कडाई में भुन र दूसी कडाई में जिंजर जींजर गारली पेस्ट यह मैंने 1 टेबल स्पून डिया है इसमें स्लाइस्ट ओनियन डाल रही हूं तो यह नहीं प्याज हमें थोड़े बड़े ही काटने है और इनको हमें लो मीडियम फ्लेम पे अची तरीके से भुना है साथ इसमें एट कर रही हूं मैं नमक स्वादा अनुसार और टोमैटो पेस्ट डाल रहा है मैंने और इन सभी मसालों को अच्छी तरीके से सौटे की अब इसमें मैं एट कर रही हूं दही वाला मिस्चर जिसमें हमने तयार करा था धनिया पाउडर जीरा पाउडर गरम मसाला देगी मिर्च और दही डाल के अब इन सभी मसालों को हम अच्छी तरीके से सौटे करेंगे लो मीडियम फ्लेम चलाते रहना है क्योंकि हमने इसमें डाला हुआ है अदर्वाइस दही हमारी फट जाएगी जब मसाले पक जाएंगे तो यह ओल रिलीस करेंगे अब इसमें मैं एट करी हूँ पानी साथी एट करी हूँ हल्दी पॉडर जो मैं पहले डालना भूल गई थी अब इनको अच्छी तरीके से चलाएंगे देखें मस मसालों में एट करेंगे और हलके हाथों से भिंडी को इन मसालों के साथ हम मिक्स करेंगे ध्यान रहे हमारी भिंडी टूटनी नहीं चाहिए इनको हम एक से दो मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पे ही भुनेंगे अब इसमें फिर से मैंने पानी डाला है ग्रेवी के लिए ग्रेवी की थिकनेस आप अपने हिसाब से कम या जादा कर सकते हैं ये 2-7 चाही पादना पन अपीप मशाल आपस में आयर खीकर guilty आपने,पस नमारी आपे साँ गल समित,चरा हे सबस्ण रिपले के आपité है सभी कई नहीं आपिसे पस्टा है थैंक्स पर वाचिंग, बावाई!